Helo साथियों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब अच्छे हों, स्वस्थ होंगे। Sajjan Food Journey में साथियों आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे hare chane ki sabji। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसकी सब्जी बनाने के लिए साथियों ये देखिए हमने हरे चने लिए हुए हैं। इस समय मार्केट में हरे चने मिल जा रहे हैं। तो इसकी सब्जी साथियों बहुत ही लाजवाब बनती है। चलिए बनाते हैं। इसको बनाने के लिए देखिए हमने लहसुन की दस बारह कलियां ली हैं, प्याज लिया हुआ है, दो टमाटर लिए हुए हैं बढ़िया पके हुए, हरी मिर्च ली हैं दो, अदरक का एक टुकड़ा लिया है और थोड़ा सा धनिया लिया है। सबसे पहले साथियों जो चने हैं इनको जो हम सारे नहीं कूटेंगे तो आधे जो है चने, जो हमने चने लिए थे वो आधे चने हम इस तरीके से देखिए इनको कूट लेंगे। इनको आप सिलबट्टे में भी कूट सकते हैं, अगर आपके पास ये नहीं है कूटना तो आप सिलबट्टे में भी कूट सकते हैं और उस पर आप कूट लें। आधे चने समूचे रखेंगे, आधे ये जो है कूट लेंगे और बहुत ही लाजवाब ये रेसिपी बनती है साथियों, बहुत स्वादिष्ट बनती है। ये देखिए ये हमने इनको कूट लिया है, दरदरा ही कूटना है, बहुत बारीक नहीं करना है। ये देखिए इस तरीके से ये कूटना है, बिल्कुल दरदरा मैंने रखा हुआ है। अब साथियों सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसको गैस पे रखेंगे, थोड़ा सा उसमें ऑयल डालेंगे। ये हम मस्टर्ड ऑयल डाल रहे हैं, सरसों का तेल। इसको तेल को गर्म होने देंगे। तो जो लहसुन प्याज हमने सब लिया था उसको हम इसमें भूनेंगे। सबसे पहले लहसुन देखिए डालेंगे, समूचा ही डालना है साथियों, क्योंकि भूनने के बाद हम इसको जो है पीसेंगे, इसको बारीक पीसेंगे, इसलिए इसको समूचा ही हम रोस्ट कर लेंगे, हल्का सा पका लेंगे। तो ये बहुत अच्छी सब्जी, बहुत अच्छी रेसिपी है, ये बहुत बढ़िया बनती है और सभी को बहुत पसंद आती है। प्याज भी इसमें डाल देंगे, इसको भी पकाएंगे। अदरक का टुकड़ा जो लिया था एक वो भी इसमें डाल देंगे। हरी मिर्च जो दो ली थी उसके दो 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 टुकड़े करके इसमें डाल देंगे, वो भी पका लेंगे साथ में। ये देखिए लहसुन पक गया है, बहुत अच्छा कलर आ गया है उसका। प्याज भी पक रहा है, उसका भी कलर चेंज हो रहा है। और टमाटर भी जो है वो भी भून लेंगे इसमें, टमाटर भी काट करके डाल देंगे, वो भी पक जाएगा। टमाटर जल्दी पक जाता है इसलिए बाद में डालना है। और धनिया साथियों पत्तियां उसकी अलग करनी है, जो धनिया के डंठल थे वो हमने इसमें डाल दिए हैं, वो ये पीस लेंगे इसी के साथ में, तो ये भुन जाएगा। तो इसको जो है मिक्सी में हम पीसेंगे, आप चाहें तो सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं।
अच्छे से भूनेंगे इसको। ये सारी चीज़ें जब पक जाएंगी तो इनको निकालेंगे। ये देखिए, चेक कर लेंगे, बढ़िया से पक गई हैं। इसको निकाल लेंगे और मिक्सी के जार में डालेंगे इसको। इसका पेस्ट देखिए मैंने तैयार कर लिया है पीस करके। इसको साइड में रख लेंगे साथियों। अब एक कुकर लेंगे। ये सब्जी साथियों हम कुकर में बनाएंगे, बहुत अच्छी बनेगी। कुकर गर्म होने के इंतज़ार करेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। आप ऑयल कम खाते हो तो कम डालिए, अगर परहेज़ नहीं है तो थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, बहुत अच्छी सब्जी बनेगी। तेल साथियों गर्म हो गया है, इसमें तेज़ पत्ता हमने लिया है वो डाल दिया है और एक बड़ी इलायची डाल दी है, एक दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है। गरम मसाले जो भी आप खड़े डालना चाहें इसमें डाल दें, बहुत ज़्यादा ना डालें। ये देखिए पक गए, पक गए हैं ये, इनसे धुआं निकलने लगा तेल से, बहुत बढ़िया पक गए। अब ये जो हमने प्याज, लहसुन, ये अदरक का पेस्ट तैयार किया था भून करके, इसको इसमें डाल देंगे और इसको पकाएंगे। साथ ही ये पका हुआ है, बहुत नहीं पकाना है, लेकिन फिर भी इसको पकाएंगे हम अच्छे से। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इस मसाले से। इसको अच्छे से भून लेंगे। जब ये तेल छोड़ देगा तब समझ लीजिए भून गया है बहुत बढ़िया। उसके बाद इसमें कुछ सूखे हम पिसे हुए मसाले डालेंगे, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, ये सब डालेंगे। लेकिन इसको पहले अच्छे से पका लेंगे, क्योंकि इसको पकाने के बाद ही सब्जी का मज़ा आएगा। साथियों काले चने की जो हम सब्जी बनाते हैं उससे अच्छी ये सब्जी हरे चने की बनती है, क्योंकि ताज़े हरे चने होते हैं और थोड़ा सा मुलायम भी रहते हैं ये, और बहुत बढ़िया इसकी सब्जी बनती है। ये देखिए साथियों मसाला लगभग पक गया है, थोड़ा सा और इसको भूनेंगे।
अब इसमें हम एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और मिर्च जो है अपने स्वाद के अनुसार आप डालिए। कुटा मिर्च हम रखते हैं, ये आधे चम्मच से थोड़ा हमने डाला है क्योंकि दो हरी मिर्च इसमें डाली थी। एक चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया है इसमें और इसमें एक चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला भी डाल दिया एक चम्मच। अब साथ ही उसको इसी के साथ भूनेंगे अच्छे से। बहुत ही लाजवाब, बहुत अच्छी खुशबू आ रही। थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च हमने आधा चम्मच डाल दिया है इसमें। बहुत अच्छी, बहुत लाजवाब खुशबू आ रही है इससे। अब ये जो हरे चने हैं समूचे जो आधे हमने रखे थे वो इसमें डाल देंगे और इनको पकाएंगे। कुटे वाले चने जो है हमने आधे कूटे थे जो चने, वो बाद में थोड़ा सा डालेंगे, पहले खड़े वाले चने भून लेंगे। ये देखिए, ये कुटे हुए डाल दिए हमने। ग्रेवी साथियों से बहुत अच्छी बन जाती है, बहुत अच्छी ग्रेवी बनती है। कुटे चने जब थोड़े से कूट लेते हैं तो बढ़िया ग्रेवी बनती है, गाढ़ी गाढ़ी सी बनेगी। आप चावल के साथ, चपाती के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ खाइए, बहुत ही लाजवाब, बहुत ज़बरदस्त लगती है। अब साथ ही इसमें हम जो मसाले पीसे थे उसमें कटोरी थी वो डा, मसाला डाल लिया था, उसको धुल के थोड़ा सा एक एक कतरा इसका इस्तेमाल करेंगे। थोड़ा सा पानी और हम डालेंगे अलग से अपनी ग्रे, ग्रेवी के अकॉर्डिंग कि कितनी ग्रेवी रखनी है। ये देखिए ना पानी डाला है और इसमें पाँच से छः सीटी लगानी है, इसलिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा रखा है। और ग्रेवी भी हम रखेंगे क्योंकि मुझे चावल के साथ खानी है। लटपट रखेंगे, बहुत पतली नहीं रखेंगे। ये देखिए थोड़ा सा नमक इसमें अपने डालेंगे स्वाद के अनुसार। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और अब कुकर का ढक्कन जो है बंद कर देंगे और इसमें पाँच से छः सीटी तक बुला लेंगे ताकि बढ़िया सी पक जाए सब्जी, ये अच्छी पक जाए। बहुत ही लाजवाब बनेगी सब्जी साथियों, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है ये सब्जी। थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे और ये सीजन में ज़रूर बना करके खाएं आप, बहुत ही लाजवाब सब्जी बनती है।
साथियों, इसमें छः सीटी हो गई हैं, बंद कर दिया था कुकर गैस। अब कुकर की गैस निकल गई है, खोल करके देखेंगे क्या स्थिति है मेरी सब्जी की, बन गई है। वाह, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसकी रंगत देखिए साथियों, बहुत ज़बरदस्त रंगत है इसकी। रोगन देखिए ऊपर निकल करके आया है, बहुत बढ़िया सब्जी बनी हुई है। ये देखिए, ये देखिए रोगन कैसा दिख रहा है चारों तरफ। और ग्रेवी इसकी देखिए कितनी बढ़िया ग्रेवी है, बहुत ही लाजवाब ग्रेवी बनी हुई है और बहुत ही देखने में खूबसूरत लग रही है, उतनी ही ये खाने में अच्छी होगी। अब जो हमने धनिया की पत्तियां काट करके रखी थी वो इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा इसको जो है चलाएंगे। उसके बाद में जो हम इसको एक बर्तन में सर्व कर लेंगे। बहुत अच्छी सब्जी बनी, बहुत अच्छी। ये देखिए रोगन देखिए, ग्रेवी देखिए कितनी बढ़िया है। ये देखिए, ये देखिए सर्व कर लिया मैंने एक बाउल में। और ये बहुत ही अच्छी साथियों, ये देखिए चने की सब्जी बन करके तैयार है। चने गल गए हैं अच्छे से, ग्रेवी इसकी बहुत अच्छी है। इसकी रंगत देखिए कितनी ज़बरदस्त है, बहुत अच्छी रंगत आई है इसकी और बहुत ही लाजवाब बनी है सब्जी। इसको आप अपने घर पे ज़रूर बनाएं क्योंकि बहुत अच्छी, बहुत ही पौष्टिक सब्जी होती है और हरे चने की इसलिए बहुत अच्छी। तो साथियों, ये अगर मेरा बनाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।